दक्षिण भारत में BJP का एकमात्र किला इस बार ढहता दिखाई दे रहा है। पार्टी में बेचैनी की स्थिति दिखाई दे रही है। राज्य में सरकार BJP की है, लेकिन राज्य के सीएम Basavaraj Bommai के नाम पर BJP चुनाव लड़ने को तैयार नहीं दिख रही है। बोम्मई को टिकट भी मिलेगा ये भी तय नहीं है। तो दूसरी ओर Congress में एकजुटता ही नहीं दिख रही, बल्कि उसने अपने उम्मीदवारों के नाम भी तय कर लिए हैं, जिस कारण BJP मुश्किल में दिखाई दे रही है।
Karnataka में किसी भी दिन विधानसभा चुनावों का ऐलान हो जाएगा। राज्य में चुनावी गतिविधियां अपने जोर शोर पर हैं। मुकाबला सत्ताधारी BJP और मुख्य विपक्षी दल Congress के बीच माना जा रहा है, तो करीब 100 सीटों पर जेडीएस भी मजबूत दिखाई दे रही है। यानी इस बार भी राज्य में त्रिकोणीय मुकाबले की जमीन तैयार हो गई है। BJP के लिए दक्षिण भारत की एकमात्र सरकार को बचाना बेहद मुश्किल दिखाई दे रहा है, क्योंकि पहले से ही तमाम आरोपों में घिरी राज्य की Basavaraj Bommai सरकार के लिए उम्मीदवारों का चयन बेहद मुश्किल दिखाई दे रहा है। BJP के इंटरनल सर्वे ने ही उसकी परेशानी बढ़ा दी है, जिसके बाद BJP हाईकमान राज्य में बोम्मई की जगह पूर्व सीएम Bs Yeddyurappa को ज्यादा महत्व दे रही है। लेकिन इससे भी राज्य में टकराव की स्थिति बढ़ रही है। येदियुरप्पा विरोधी खेमा सक्रिय हो गया है, जो येदियुरप्पा पर सीधे निशाना साध रहा है। BJP हाईकमान संकेत दे रहा था कि Karnataka में गुजरात का फॉर्मूला अपनाया जा सकता है, तो येदियुरप्पा ने ऐलान कर दिया कि अधिकांश विधायकों को फिर से टिकट दिया जाएगा। येदियुरप्पा के इस बयान का जबरदस्त विरोध हो रहा है। विरोध के चलते उन्हें अपने कार्यक्रम तक रद्द करने पड़ रहे हैं। इस बीच Congress में उम्मीदवारों के चयन पूरा होने के भी संकेत मिल रहे हैं। पार्टी के नेता और पूर्व सीएम सिद्धारमैया ने कहा कि 224 सीटों में से 125 पर उम्मीदवारों के नाम तय कर लिए गए हैं, जिसका ऐलान 22 मार्च को यानी उगादी के दिन किया जाएगा। 20 मार्च को राहुल गांधी Karnataka के दौरे पर हैं, जहां उनकी एक रैली को ऐतिहासिक बनाने की तैयारी की जा रही है। इससे पहले जेडीएस भी अपने बानवे उम्मीदवारों का नाम का ऐलान कर चुकी है। यानी चुनाव से पहले ही BJP की मुश्किलें Karnataka में बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं, जो उसके हाथ से सत्ता फिसलने का संकेत दे रही हैं। db live ki report.